हेलो व्रिबन वल्कम बैक तो मैं चनल कैसे वाप सब आई होप यूगाइस आर विल दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूं होती ज्यादा गजब का डियाइवाई डायमेंड फेशल जितना आपके फेस में ग्लो आने वाला है अगर आप इस फेशल कम क्लीन अप को यूज करते हो होम मेट क्लीन अप कह सकते हो फेशल कह सकते हो क्योंकि बहुत ही ज्यादा सेफ है और जिनको पस वगारा है या फिर किसी भी प्रिकार की स्किन डिसीज है वह पहले पैच टेस्ट जरूर कर ले उसके बाद इससे ट्राइब करें अधर जो इसके भी प्रिकार का investment नहीं करना है जो भी चीजे आपको आपके घर में बहुत इसली अवेलेबल हैं इसमें एक एक इंग्रेंट इतना ज्यादा पावरफुल है कि अगर आप उसका सिंगल यूज भी करते हो तो दोस्तों आपकी स्किन में जादू करने वाला है तो आप मार्केट एक या प्रोपर्टी जो आज हमने घर में फॉर्ट स्टेप फेशियल कम जो क्लीनप मैंने प्रेप्रेट किया है इसके अलबा मैंने सेल्फ में खुद पर इसे टेस्टेट किया है लेकिन आज मैं यह आपके साथ शेयर करने वाली हूं तो इसका इसकी प्रेपरेशन कर ले जिससे कि हमारे स्कीन जिससे कि हमारे स्कीन इसकी स्कीन होँ है इसके हम फोर स्टेप में लेकर आपके लेकरने करने कि मेरे DR. १47, क्लेंvisor कर दो होम इड रूने इता आठी लिए ऑपेजर को पर दॐ दाय् accessed that क्लेशर मिल्क लनाए ना इसके लिए पर लिए के लिनगरे ना है तो जब हम जो मिल्क इतना अच्छा एवन सबसे बेस्ट क्लिंजर कह सकते हो क्योंकि इसमें मैल को काटने की इतनी ज्यादा च्छमता होती है दिन हम सेकंड स्टेप की तरफ बढ़ते हैं स्क्रब या एक्सफोलियेशन जिसे आप कहते हो हम सेकंड स्टेप हमेशा स्क्रब कर आपके डेट्सल वाइट ब्लैक है यह सारे रिमूव हो जाते हैं आपके पोर्स अच्छे से साफ होने के साथ साथ आपके जो पोर्स वह ओपन भी हो जाते हैं स्क्रब करने से एंगे चावल का अर्टा एक चम्मच एंड उसमें हम लेंगे बीटू जूस एक चम्मच एंड कि फिर ओयली है तो रोज वोटर का यूज करें, दोस्तों मिलक ना यूज करें एंड इसके अच्छे से मिख करके आपको अपने फेस में से अप लाइभ करना है पहले पूरी फेस उसके बाद आपको जन्टल हाथों से रख करना कसे कम से हम 5 मिनट के लिए यहां पे यहां पें काफी ज़्यादा ब्लैक हेट्स का डिपोजेशन हो जाता है दोस्तों आपको अपने फेस का एक एक कोना लेके एवन आपको अपनी गर्दन भी इंक्लूड करनी है इसको अच्छे से रब करना पांच मिन पर लूद उसके बाद सर्क्वल मोशन में रब करना उसके बाद अपना फेस बहुत अच्छे से वाश करना चाये ते आपको 3rd step करना है थरिसटप के लिए हम फिर से लेलेैं दोस्तों आपको लेना है दही तही आपको थोड़ा सा गाढा एं बहुत अच्छींक चावल का आटा लिना है है चावल का आटा मतलब आपको यह वाला जो हम ऐने एक एम्हारा मेन इंगिडेंट है इसके लावा हमा हमें लेना है नहीं जेल इन चारों चिज़ों को बह। अच्छे से अच्छे से क्रीम बनाले जैसे कि मसाज कि घ्रिम हमारी प्रिपेयर है अब हम इसे अपने फेस पे अपलाई करेंगे पहले के बाद यहां पहने बहुत की ताइम के लिए अधर से तरीकें नुट लुटा ना करें इसे मसाज करने के बाद 10 मिनुट कमसे को मसाज करें उसके बाद इसे साफ कर दें एंड हमारा फॉर्थ स्टेप है दोस्तो फॉर्थ स्टेप है कि चुकंदर में बहुत अच्छी प्रॉपर्टी होती है स्किन को लाइटन करने की ब्राइटन करने की आपकी स्किन में एक अलगी गुलावी ग्लो एड करेगा तो उसके अलावा अब हम फॉर्थ स्टेप करेंगे अब मास्क की हमने जब हमने स्क्रब किया था हमारे पॉर्ट्स ओपन हो गए थे उसके बाद हमने मसाज किया तो हमारे पॉर्स ने अच्छे से जो उसकी यह जो सारी इंग्रेट की गुणनेस को अच्छे से अब्जॉब कर लिया आप फोर्थ स्टेप मतलब की मास्क हमारे पॉर्स जो ओपन थे उन्हें हमें खुला नहीं चोड़ना अगर खुला चोड़ा तो सारी गंदगी वगरा हम मास्क के लिए हमें चाहिए चंदन पाउडर बीटरूज जूस चंदन पाउडर बीटरूज जूस अगर आपके पास चावल का आटा है पेस्ट वाला थोड़ा सा बचा हो तो से भी एड़ कर सकते हो अगर आपके पास चावल का आटा नहीं तो दोस्तों आप नॉर्मल आटाओ और जाई का जो भी मल्टीग्रें आटाओ आप उसे यूज सकते हो तो कि हमारी स्किन को निखारता है हमारी स्किन को टाइटन करता है मतलब समय से पहले रिंकल्स निगाए इसके अलावा आपके त्थंडग भी पहुंचाता है अगर आपके इंफ्लामेशन पिमपल् इसे यह सूदन करेगा सांथ करेगा तो इस पेस्ट को अच्छे से बना के हमें अलवर फेस में अपलाई करना है एंड उसके बाद इसे हमें छोड़ देना कमसे 15 मिनट उसके बाद जब मेरी हमारी हमारा फेस सोट जाए पूरी तरीके से बहुत ज़्यादा नहीं सुखाना है इसके बाद दोस्तों अपना फेस मोस्टराइज जरूर करें जो भी आपको मोस्टराइज सूट करता हो तो आई होप दोस्तों मेरा यह वीडियो अच्छा लगा अगर लगा प्लीज दोस्तों मेरे चैनल को लाइक करें सब्क्रेब करें कमेंट करें तब तक निलमा शकार चकार बढ़न दो